शंकाराचार्य मध्यमाम, अस्मद आचार्य पर्यंताम, वंदे गुरु परंपराम, मन्नाथ स्री जगन्नाथ, मद्गुरो स्री जगत्गुरु, मदात्मा सर्वभूतात्मा, सस्मै श्री गुरवे नमा ओंकार स्वरूप पूर्ण ब्रह्म चिदंबर, तत्षिष्य जयांता संतराजाराम थोर, त्वामी रुधैते ग्ञान करीजो साकार, नतनिक्य माथा गुरु शिष्य चर्णावर गुरुपाक टाक्षाची एकेहने, महो समुद्राते आटने गडे जय त्या स्री कृष्य बंदू तयाते, श्री चिदंबर, राजाराम महाराज कीज, सद्गुरनात महाराज कीज, ठरियों तत्षत, परमपुज्य महास्वामी, संतरसेष्य राजाराम महाराज, श्री गुरुपाजनां को सप्रेम अभिवादन करती है, और आज का जो अपना विशे है, वो विशे का हम थोड़ा चिंतन करेंगे, ग्यारावा जो परकरन है, वो ज्यान साधना, अंगवर्णन, ऐसा उसका नाम है, पूरी ज्यान साधना जो है, ये ज्यान साधना यहाँ पर सं अंगवर्णन है सा क्या है, अंगवर्णन यानि अंगिकार करना, यानि जिसका जो हमें अपनाना है, ये जो साधन उन्होंने दिये है, वो साधन हमें अपनाने है, और ब्रह्म का अनगो लेना है, और इसलिए कितने साधन है, अगर हमें ज्यान की साधना करनी है, तो जितन पूरे साधन उन्होंने दिये हैं वह 15 साधन हैं और यह पूरे 15 साधन यह प्रेक्टिकल उन्होंने दिये यहाँ पे पूरा जो थेराटिकल जो था पूरा नोलेज पहले दे दिया पर अब जो बैटके करनी है तो बैटके करने में साधना क्या करना है और वो साधना के लिए पंद्रह ज्यान के जो पूरे बरण है वो पूरे साधन यहां पर हमें संतर स्चेश्टर राजारह मारज बता रहे है लेकिन उनका पेंड़ा कैसा है वो वेदान्त के सिवा कुछ बोलते ही नहीं है छोटा ये प्रकरन है आज एक गंटे में ही उसका पुरा चिंतन हमारा काफी होगा लेकिन इसमें जो शुरुवात की है जो प्रारंब किया है वो प्रारंब ही वो कहां से करते है तो वो कहते कि शडविकार है हर जीव को और ये शडविकार हमें जानने चाहिए कौन से विकार है हम कई बार यह इसका चिंतन कर चुके है जो स्तूल विकार है काम और करोधादी जो विकार है ये स्तूल है लेकिन सुक्ष्म विकार हर जीव को है जिससे हमने कई बार देखा है अस्ती जायते वर्दते विपरिणामते एक्षियते मिरियते ये जो छे विकार है ये शड़ विकार अस्ती जायते वर्दते विपरिणामते अपक्षियते विनश्यते ये छे जो है इस क्रंथ में इन छे जो है ये छे विकारों का वरड़न किया है अब इसका वरड़न भी हमने कई बार देखा अस्ति यानि जन्म के पहले ही हमारा अस्ति तो है जैसे जब भी हमारा जन्म हुआ खुद का हम सभी जन है कि कभी न कभी तो हम अपने माता के उधर में से हम बाहर आए, जन्म हुआ, लेकिन इस जायते, जायते आने जन्म लेना, उसके पहले अमारा अस्तित्व था, अस्ति, अने अस्तित्व था, लेकिन वो प्रगट नहीं था, गुप्त था, वो कहा था, वो माता के दर्भा में था उसके पहले वासना स्वरूप वायुस्वरूप लिंगर रुपी पूरे वातावरण में कहा था पता नहीं लेकिन अस्तित्व था ये जो समझता नहीं लेकिन है अस्तित्व जिसे वो कहते नवे जो था ये नहीं दिच्टा नहीं है लेकिन है ऐसा जो जीव क अस्तित्व उसे अस्ति कहा गया है बात में का जो विश्वई नहीं हुआ है तो हम भी तो नहीं हुए लेकिन जो नहीं है उसी ने क्या किया है तो एक आकार साकारता क्या कि है अपना ली है जो निराकार हम सारे है लेकिन वो निराकारता हमने छोड़ी है और अपने ही सुख्ष्म वासना से हम सभी ने एक आकार धारण कर लिया है और इसके लिए बेकेते है नवे तेची आले इसे कहा है जायते सिरबाद में का है विवर्दते विवर्दते नहीं याने बढ़ना कैसा बढ़ता है संतस्रिश्टर राजारम महराज कहते है कि माता के उदर में एक जीव है और ये नव मास में ये पूरा उसका जो शरीर है वो शरीर धारण कर लेता है पहले मन्त में क्या है दूसरे मेने में क्या है तीसरे मेने में क्या है इस तरह का पूरा नव मास में एक पूरा शरीर जो है वो क्या होता है विवर्दते यानि पूरी उसकी वा जो है वो पूरा शरीर तयार होता है और शरीर का पूर्ण ऐसा जो देह तयार हुआ अब देह तो पूर्ण तयार हुआ, लेकिन देह है कैसा, तो देह तो देखा जाए, तो यह देश नाशी बनता है, उसमी पर कहते है, जो विवर्धते हो रहे, वो कैसा है, तो विवर्धते होने वाला, वो कहा जा रहा है, तो वो अंतीम स्थिति के लिए जा रहा है, लेकिन यह वर्ध यानि विवर्दते ने देह के पूर्णस्तिती जो है वो पूर्णस्तिती उसका विकास होना इसरा विकार का है चौठा विकार जो है तो विपरीणा मते जैसे यां जनम लिया चोटे बच्चे बालख होते हैं एकडम चोटा बच्चा फिर बांद में शिशु है फिर बढ़ पिर बालक होता है, फिर युवा होता है, अभी जो शिशु है, वो शिशु अभी युवा होना, यानि शुशु का ही बदल युवा में होना, युवा का ही बदल गरस्त आश्रम में होना, ये जो बदल शरीर में होते है, या तो आश्रम में होते है, इसे संतस्तेश्टराजा यही जीव और आगे आगे बढ़ता है उसका शरीर वैसे ही पहले बहुत उंचा रहता है लेकिन बाद में अभी उसकी जो ताकदे कम होने लगती है अभी अपक्षी अते यानि अभी वक्षी नहोंच दवने लगता है और इसले इसी शरीर को इसी देहो को अभी आना उसे वह अपक्षियते कहते है और विनश्यते यानि मृत्यू यह सारे जीव के जो छे विकार है यह सारे के सारे एक ही जीव को कैसे है यानि जनम के पहले कास्तित्व जनमना बढ़ना युवास्तित्याना जरा होना फिर बाद में मृत्यू होना यह सारे के सारे कैसे ह तो एकी मानवी देह में है अब ये देह जब मानव देह हमें तुम्हें मिला लेकिन उसके पहले तो हमारे कितने देह हुए ये तो हमें पता नहीं है यहाँ पर संतर से सराजारा महराज के थे कि कितने हैं चवरैशी लक्षे होनी है ये पूरे घूम के घूम के हम कहां आये है तो इस नश्वर जो है ये नश्वर देह में आये है जो देह की हम बहुत क्या करते है तो उसे बहुत सजाते है उसे बहुत सारा सुख देने की कोशिश करते है लेकिन ये देह जो है जिसे हम सजाते है उसका ये कभी विचारतानिक कि ये किससे बना हुआ है अगर उत्पत्ती इतनी बूरे चीज़ की है तो हमारे जिंदगे में हमें बूरी चीज़े मिलेंगी या अच्छी चीज़े मिलेंगी दोनों मिलने वाली है क्योंकि पापपुन्य सबता गरे करीत नरद यह जोडे यह भी संता बचान है लेकिन देह जो है वो देह कैसा है यह वीटार का ही बना हुआ है और यह कैसा है तो यही मूर जो स्वरूप है यही दुख का कारण है पूरे जिंदगी में हमें कई तरह के दुख मिलते है मारे डॉक्टर का कामेशा केते देखो बच्चा जब भी जननता है ना सब भी भी वो रोता है क्यों होता है क्योंकि उसके कपड़े गिल्ले होते है उसे अन्धेरे में रखतya तो उसे डड़ लगता है इसलिए वो रोता है याने जैसे भी यह जीवनी जीवधारण कर लिया वैसे ही उसे दुख की अनुबती होने शुरू ही होती है और इसलिए यह देह जो है यही दुख का मूल है अगर यह दुख का हमें नहीं चाहिए तो हमें इस देह में पवीत्र क्या है और अब पवीत्र क्या है यह समझना है और इसलिए संतर से सराजा रभ माराज हमें सवाल पूछते बहुत संदर सवाल पूछा है यहां पर रजा रभ माराज हमें पूछते है जीव असत ची नरकी पड़े केते कि जबी हमने जीवधारण किया है अभी जैसा ही हमने जीवधारण किया है तो हम कहां पर आकर गिरे मानो हम सारे नरत में आकर गिरे है पवीत्र पड़ को के इस देह में क्या पवीत्र है अपनी जो उपर की जो तवचा है ना तवक इंद्रियर निनकाल दो, सिर्फ निकाल दो, इसा नहीं कि हमें चाकुलेने बैठना है और आपना शरीर पूरा छिलना है वो छिलने की ज़रूर नहीं है, सिर्स एक शड हम विचार भी करेंगे, कि अगर ये उपर का वक्त इंद्रियं नहीं होता तो हमारी शरीर में अंधर क्या है उसमें माउस है रखता है इतना जीलापन है इतनी गंदगी वहाँ पर है। जिसे हम बहुत सारा हम कहते कि मुख कितना सुन्द्र है लेकिन संत पूछ Administration कहते है हमें देखो हमारे नाक में क्या आता है मुँमे से कितनी गंदगी बाहर आती है कान में से क्या-क्या बाहर आता है क्या पविता है कितना भी खाना हम अच्छा खाने दो लेकिन कितना भी अच्छा खाना स्वादिश्ट खाया, बड़ा साप्री का खाना खाया, कितना भी केशर डालके पानी पिया, तो भी वो पानी ये शरीर में नहीं रहता है, और जैसे ही वो शरीर के बहर आता है, वो पवित्र नहीं रहता है, वो अपवित्र होता है, तो शरी कि पवीत्र तत्व, वावन तत्व, शाश्वत तत्व है और अब वो हमें जानना है, तो हमें आत्मस्रिति पराप्त कर लिनी चाहिए. पहले ही राजार अरच कीतें. यह मैं क्या हो क्यों कर रहा था, कह रहा हूँ, यह जो सारे ग्यान के 15 सादन है, यह सादन इसलिए कह रहा हूँ कि पहरे जान लो यह तुम्हारा जो देह है वह मानों न रखी है यह पर पवित्र कुछ भी नहीं है सिर्फ यह एक सादन है और सादन करके इसका उपयोग करो और उपयोग करके अंतररंग की जो आत्मस्तिती है वो आत्मस्तिती हमें प्राप् पहीं नहीं की, तो यह शरीर क्या है, वह व्यर्थ ही है, मानो हम नरदेव में आके भी कैसे है, तो पशु ही है, क्योंकि हम आत्म ही तो नहीं जानते, यह सारा फंतसेश्टर राजार अमारज ने, पहले ही यह सारे अपने देव कबारे हमें कह दिया, और अभी वह कहते है, कि अभी आगे जो विशे में आपको समझा रहा हूँ, उग्यान का विशे है, आत्मग्यान का विशे है, आत्मग्यान की अनुभुती लेनी है, अगर यह आत्मग्यान की अनुभुती लेनी है, तो हमें संतों के चरणों में जाना पड़ेगा, हमें सद गुरू को हमें अनन्य शरण भाव से शरण जाना हैं और अनन्य भाव शरण जाने के बाद में जब इस तरह की गुरू की सेवा की जाती है तब वो शिश्य के उपर बड़े उनका चित्त प्रसन्न होता है और जब उनका चित्त प्रसन्न होता है तो वो साधन कहते हैं संतस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष प्राप्टी हुई है तो वो आनंद जो है वो अकेला सहन नहीं कर पाता जीव और इसलिए वो आनंद बात रहे हैं क्योंकि अभी उनके अंदर जितनी भी तरंगे हैं वो कहते हैं मेरा अंतक्रम एक चित सागर है और इक सागर में एक एक जो लहर उटती है वो हर लहर कैसी है वो छिदा अनंद की रहर है और ये आनंद स्वानंद ये दूसरों को दिये बिना मैं नेरीज नहीं रह सकता और इसलिए ये आनंद का सागर बातने के लिए और हमें वहां तक लेके जाने के लिए ज्यान ये एक ही साधन है और ये ज्यान के जो पंद्रह प्रकार है या तो पंद्रह तरह के जो अलग-अलग तरह से उसकी अभी वेस्टी है वो अभी वेस्टी क्या है यहाँ पर हमें संतर सेश्टर राजारण महराज कहते है वो केते ज्यान के पंद्रह जो है वो साधने है इसमें के पहला साधन कौन सा है यम अभी यहाँ पर यम नियम आसन प्रत्याहार धर्णा ध्यान समाधी यह सारे शब्दा गर हम देखे तो यह योगमारग के है वैसे तो राजारण महराज विदानती है महास्वामी विदानती है शाक्षाक शिव के अवतारी है और इसलिए विदान तो यह उनका प्रान है फिर भी सामाने जन हम जो प्रापंचिक जन है हमने जब तक हम परमात्मा के लिए कुछ नहीं करते हैं तक तक हमें कुछ किया ऐसा नहीं लगते है कुछ तो करना चाहिए यह जो हमारी करने की आदत है तो यह करने की आदत लेके ही हम परमार्थ हमें आते है और इसलिए यहां भी हम में कुछ तो किये बिना चैन नहीं आता बहले हम क्या करेंगे कुछ अब अंग पढ़ेंगे अब अंग गाएंगे भजन करेंगे पारायन करेंगे कुछ भी करेंगे लेकिन अगर आंख मौन्द कर चुप बैठो हमारे सद्गुरु कहते है लेकिन हम वो नहीं कर सकते क्यूंकि हमें करने की आदत है चलो ठीक है संत कहते है करने की आदत है न ठीक है इसी आदत से अभी क्या करो अभी योगा मार्गज करो योगा यानि जोडना यूजद धातू जहापर जोडना परमात्मा को जीव से जोडना वो जोडने के लिए क्या क्या करना है अब यह अश्टाम का मार्गा जब हम योग मार्गा में देखते है तो यमा जिसे हम देखते है तो यमा में शमा है, दमा है, सारे सारे है क्या क्या करना है वापर एसा योगमार्ग तो उपर का उपर का संतर सेश्टर राजारम माराज ने स्विकार किया है लेकिन थोड़ा फर्क करके पूरा योगमार्ग उन्होंने ग्यान अमार्गों को जोड़ा है ये इनकी विशेष्टा है जैसे हमारे पास एक कोईन है उसी तरह इस अध्यात्म मार्ग में योग और ग्यान अमार्ग एक ही है और इसी योगमार्ग से हम ग्यान अमार्ग तक जाकर आत्मक ग्यान की या तो आत्मक दर्शन कर ले सकते है और इसलिए इसी के योगमार्ग के पंदरह साधन यहाँ पर संतर्शेश्टर राजारा महराजा में कह रहा है। यहाँ आज़ आता है। ज्ञानी इंडरी इंडरी इर ब्रह्म देशने शन ख़नी साधन अल्सबों यम्म यम कौन सा है और योग ओमार्ग का ten अजय कोंसा अब esf pitch प्रशागंधर कें यहां पर वो कहते हैं कि सारी इंग्रिये जी से हम सेंसिटिव और्धन करते हैं शब्दस पर शरूप और रसद अंदर यह अमारी सारी पंचग्ण्यान इंग्रिये है यह सारी इंग्रिये सिर्फ एकी तत्व का दर्शन लें कुछ भी आँखों से देखे तो ब्रह्म ही देखे कुछ ग्रहन करे तो भी ब्रह्मरस ग्रहन किया इस विचार से ग्रहन करे कुछ सूंग लिया तो भी ब्रह्म के अधिश्ठान पर ही मैंने सूंगा यह चिंटन करेंगे कुछ सुना तो भी शब्द किसका है अकाश्टत्व का है इसका अधार क्या है ब्रह्मत अत्व है यानि कौन से भी पाचों विशेयों से जो जो अनुबुती आती है वो अनुबुती ब्रह्मत अत्व की है इस तरह का चिंतन जो साध्य किया वप्त करता है उसी ने क्या साध्य किया है उसी ने यम साध्य किया है अभी पहले ही प्रस्टेप किती प्रस्टेप पर कह रहा है यमा याने हमारी पांचो जो सेंसिटिव औरगंस है पांचो जो ग्यानेंद्रिय है उनका विश्य एक ही चाहिए और वो एक ही याने वो ग्रम्हतत्व या तो आश्मितत्व चाहिए अभी पहले ही कहा है इसे ही वो कहते है क्या ही यम इसे कहा है फिर बाद में कहा है नियम अभी नियम में भी पांच है अभी ये नियम को उन्होंने और एक शब्द बहुत सुन्दर दिया है जो संतों ने जिसका काफी क्या किया है तो उपियों किया है संदा हमेशा केते कि जितना भी तुम्हे कुछ साधन करना है अगर भगवान को साधा तुम्हे वन्दन करना है लेकिन वो वन्दन भी एकी वक्त उसी वक्त अगर रोज की रोज एकी जगा एकी समय अगर हम करे तो वो तप है दिन में 24 गंटे है तो आज सुबह कल दुपेर को, फिर शाम को, फिर रात को, इसे नियम नहीं कहते, नियम यानि कुछ डिसिप्लिन हमें खुद को लगा लेनी है और इस अर्थ से नियम, नियम यानि साधन में साथत्य रहना, continuity रहना, तो साधन की continuity, साधन का साथत्य, इसे संतो सेश्ट राजा राम महराज कहते हैं, इसे नियम या तो नियम कहा गया है, जेखो संतों का शब्द है, नियम, हमारे करना तक में आपने साध नाम सुना होगा, कि गुर्देव रानडे, जो सरवपली रादा सरिष्ण जी है, जो उनके सद्गुरु थे, निम्बाल में उनका बड़ा आश्रम है, जैसे गुंदो लेकर नामा उतार समझे जाते हैं, उसी तरह करना तक में जो ये गुर् कटा का नेम, नेम जो है, यहने हमें जो साधन करना है, वो कटा का नेम, यहने हमारे इंद्रियों को हमें इस तरह से काबू रहना चाहिए, कि अगर नाम लेने के लिए बैठना है, तो पांच मिनिट, दस मिनिट नहीं, संकल्पी करो, कि कम से कमें दो गंटा बैटूंगा, अपने इंद्रियों को पूरा चेंज करना है, उनको बदलना है, तो अगर बदलना है, तो हमें नेम करना पड़ेगा, और नेम करना, यानि जो नियम है, वो नियम हमें हमारे लिए, खुद के उपर ही, जिससे स्वयम नियंतृत हमें हमको कुद को करना है, उसे नियम या त इस नेम में भी चिंतन कहते हैं किस तरह का चिंतन सादत या बक्तों ने करना है राजा रामाराज में कहते हैं किसना सुंदर का है हमारे सामने बहुत सारे अलंका है बैंगल्स है गले कहार है कान के है और भी कुछ बड़े कितने भी सारे अलंका है लेकिन हमें अलंकार में देखना है क्योंकि अलंकार को एक रूप है और अलंकार को एक नाम है यालंकार का नाम और रूप छोड़के हमें क्या देखना है पावे बंगारो बंगार याने सोना कौन से दृष्टी भी कसिद करनी है सुख्ष में दृष्टी भी कसिद करनी है तो हमें सोना देखना है और सोना देखना है और सोना देखने की आदर हमें खुद पर डालनी है और यही हमें नेम करना है और यह नेम कैसा करना है वो कहते है नुरे द्वाईत भावो अगर इस तरह का चिंतन आप करोगे तो मन में का जो द्वाईत भाव है वो पूरा नहीं रहेगा वो पूरा खत्म हो जाएगा और फि आदवाइतानेमा रन Mouse नियम की व्याठ्या worship यहां पर सिंसें संदे रहे हैं है आनन्द मिलना हमें मानन्द चाहिए और इसलिए हम सुख प्राप्त करने की कोशिश करते हैं लेकिन जो भी सुख हमें मिलता है जो भी हमें आनन्द मिलता है वो स्वह का आनन्द है स्वह याने मेरा ही है देखो कभी सचो हमारा कभी मूर्द नहीं होता घर में कुछ ऐसा शायद जो हमारा अटमस्फिर है वो अनुकुल नहीं होगा और जबी पूरा हम उदास मन में हैं और उदास मन में किसी हमाय है अपना जो कुछी एक मित्र है या तो अपने सहली है और सहली ने फोन किया और वो अच्छे अच्छी बाते करने लगी वो बड़ी प्यारी बाते करने लगी सहली या तो मित्र अच्छी बाते करता है लेकिन जब हमारा मन उदास होता है तो क्या वो अच्छी बाते हमें अच्छी लगती है कि मनने लगता है कभी ये फोन रख दूँ अभी मुझे ये कुछ नहीं सुनना है क्योंकि मेरा मुड नहीं है यानि सुख लेना और सुख देना ये किसी के हाथ में है ये नहीं है वो हर जीव का स्वातंतर है और वो खुद का स्वातंतर है और इसलिए यह आनन्द भी स्वानन्द है और इसलिए वो कहते है कि अद्वाइत नेम सारा स्वानन्द परिपुर्ण पूरा विश्वा आनन्द रूप से परिपुर्ण है और यह मेरा ही है और यह आनन्द सरूप हम खुदी जान सकते हैं यह जानना इसलिको वे नेम कहते है यहां को नियम कहते है योग सास्तर का दूसरा स्टेज है तिसरा स्टेज का है त्यागो त्याग करना याने छोड़ना बहराग्या में हमने देखा क्या छोड़ना है अब यहां पर क्या कहा है जड़ स्वरूपासा त्यागो यहीं दिया को definition ही कहते, जो जड़ा है, जड़ा याने जो जो साकार है, जड़ा याने जो पांचब होतिक है, जो पंचमा बुतों से बनी हुई सारी चीजे, वो घर होने दो, या तो और कुछ भी होने दो, या तो मॉल होने दो, या कुछ मुबाईल होने दो, या अपनी गद्धी होने यह सारी पंचय मादूतिक छीजिय जो है एक जड़ स्वरू और सामने आता है उसे इक नाम होता है यह पंचय माः già पिंग ne नो is bring fem a readers the circul ट्याग करो तो उसका परियाम क्या है उसका नाम रूप का अगर क्याग करोगे तो उसकी पीछे सचिदानन्द ये जो सुक्ष्ण प्रेवना है या तो अस्तिबाती प्रिय यह प्रेवना है यह इशक रुपे से जीव को समझे जाएगी और जैसे ही वह समझ जाएगी तो वह जीव को जो मोक्ष प्राप्त होने वाला है जो निरिशय अनंद की प्राक्ति है वह कैसी है वह रोकडी रोकडी याने कैश है उदार में है महाँ पर कुछ इस जिन्दगी में उदार कुछ नहीं है यहाँ पर जो भी कुछ है वह कैसा है वह पूरा कैश रोकडा ही है और ऐसा रोकडा जो है मुक्ष जो है वह संता में देते हैं और इसलिए क्या आग करना जड़े स्वरू पकात्याग यही तीसरा क्या है वो ग्यान का साध्रन कहा गया है चाउता जो इता है मौन मौन के बारे में भी हमने देखा है हमें ऐसा लगता है मौन यानि सिर्फ ना बोलना वो तो है ही लेकिन इस प्रकरन में कहा है सवु वाचेसी मौन यानि सिर्फ वैखरी को मौन नहीं है वैखरी मद्यमा पश्यंति और परा चारो के चारो वानि स्टूल से सुक्ष्म सुक्ष्म सुक्ष्मतर होने वाली चारो वानिया जो है ये पूरी शांत होना परा वानि में एक भी संकल्प ही नहीं उठना ये सच्ची मौन है तो चारो वानि का मन और मन और बुद्धी अगो चरो जो मन और बुद्धी को नहीं समझता आत्मसरूप परमात्मसरूप मन नहीं जान सकता क्योंकि वह वायू तत्व का है जड़ा है बुद्धी भी तेज तत्व की है वह नहीं जान सकती जो आत्मसरूप जो परमात्मसरूप मन और बुद्धी नहीं जान सकता वही तत्व अगर संतों के चरणों में बैठ कर उनका ज्यान हम समझ लेंगे तो तेची ज्ञाने गोचर वही तत्व उन्होंने कहा हुआ जो जो ज्यान जो उनक्या अनुभुती का ज्यान है जो उनकी अपरोक्षानव भुती है वो अपरोक्षानव भुती का ज्यान से जो नहीं गोचर होने वाला है वही अभी गोचर होता है पहले इससे लगते भ्रमतत वही नहीं किदर राम है राम तो कहां नहीं लिखता है लेकिन सच्ची राम बगता है तो उसे राम के सिवा और कुछ भी नहीं दिता, सची चिदंबर वक्त है, तो उसे चिदंबर सामी के सिवार, कुछ भी नहीं दिता, किसी भी मंदिर में जाने दो, किसको वंदन करोगे, उसी तत्व को वंदन करोगे, यानि एक इस तरह की अवस्था आ जाती है, कि जिस अवस्था में जो निराकार तत्व है, वह भी गोचर होता है, लेकिन कब होता है, जब सच्ची मांग होता है, और इसलिए मां, यानि पहले चारो वानिया जो है, ये पूरी की पूरी शान्त होना, वो चौथा साजन कहा गय है, पाचवा साजन कहा गया है, देश परिच्छिन्न, खाली उन्होंने देश का है, जैसे कैसे है, तुम और आम कैसे है, हम देश परिच्छिन्न हैं, देश परिच्छिन्न यानि अगर अब भी मेरे डंबीली में मेरे गर में बैठी हूं, तो इसका मतलब सीधा है, कि मैं में थाना में नहीं हूं मैं मुलून में नहीं हूं या तो और मैं कहीं भी नहीं हूं क्योंकि मेरा शरीर इतना सांत है इतना चोटा है कि वह एक ही जगह पर रह सकता है यानि देश परिछेनु update यानि वो लिमीटेर हो गया, मर्यागईथ हो गया उस तरह लेकिन आत्मतत्व यह तो ब्रमतत्व इसा नहीं है वो तो ब्यापक है क्योंकि उसे शाकारता ही नहीं है, जो निराकारता है वो वहाँ पर व्यापक लता है और जो व्यापक करता है तो वो कैसा है, वो सभी जगा पे है, और इसलिए वो देश से परिच्छिनन नहीं, परिच्छिनन हैंने तुकडे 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 नहीं है, हमारे तुकडे तुकडे है, मेरा शरीर अलगे, आपका शरीर अलगे, बेटे का शरीर अलगे, बेटी क और देश परिष्षुन एसा तत्व है तेरी ने जने हम हमेशा हमारे जो वानी है, जो भी कुछ बूलती है, वह तीन काल में बोलती है, एक तो भुद्धकाल में हम चिंतन करते है या तो बविश्य का ज़्यादा चिंतन करते है लेकिन जो वरतमान है वो वरतमान सिप्य में हम रहते ही नहीं है नित्य वरतमान में रहना यानि नित्य आनन्द स्वरूप में रहना लेकिन हम वरतमान में कभी रहते ही नहीं है दिखो किसे ने कभी कभी ऐसा होता है किसी हमारे कृष्चेदार के पाँ समझाते सुंदर किसे ने हमें एक पुरन पुली का आस्वाद लेने के बज़ा है जैसे ही वह पुरन को लिया मुँ में डालते है हमारे मुझ से मा से वक्ते निकली जाता है इतनी सुन्दर पोरी बहुत जिनों के बाद खाई मेरी मा भी ऐसे ही बनाती थी गया मन भूत काल में वरतमान का आनंद छूट गया काल परी छिन्न हम सारे जिनोंने जिने नो देह की उपादी लिया है हम सारे के सारे कैसे है तो हम काल परी छिन्न है और तत्व कैसा है परमात्मा कैसा है वो तो काल परी छिन्न नहीं है वो अखंद है हम कालों में ही हमेशा हमारा जो जीवन है वो वितित होता है और ब्रह्मा तत्व कैसा है वो अखंद है और इसलिए तंतसे सराजा रामाज कहते है कि अगर देश परिचिनन का अनुबुती लेना है तो कैसे अनुबुती लेनी चाहिए तो साधक ने अनुवे दुरुष्टी विकसित कर लेनी चाहिए अगर काला परिचिनन जो है ये काला परिचिनन की अनुबुती हमें लेनी है तो उसके लिए कौन सा साधन है तो उसके लिए हमें वेतिरेक जो है तो वेतिरेक का साधन करके वो वेतिरेक जो त्यागना है वो त्याग के त्यागने के बाद भी अभी अनुवे दुरुष्टी प्राक्त कर लेनी हैं और इसले यहाँ साथवा का यूग कुछ एक्साइज करें, ऐसा ही हम योग करते हैं, हाथ उपले, पाओ उपले, नीचे बेखना, कमर में जूखना, या तो सोना, पाओ उपर करना, पह पीछे करना, या नौकासन करना, या वृत्ति परमात्मा के साथ जूड़ी रहना इसे योग कहा है और इसलिए योग साधना में योग सच्ची योग क्या है ये सच्ची योग के बारे में संतसेष्ट राजारा महराज हमें समझा रहे योग किसे कहा जाता है सर्वकार अक्षय चिद्रूपर एक एक शब्द कितन व्यतित होती है आधी तुनीन में चली जाती है उसमें की में बची हुए आधी जो है वो पूरी उदर अगया खाना पकाना या तुपसाना एक्ष़ जी कर जाती है खुद के लिए वप्ती कहा है हम सबी लोगों का एक हम हमें शक्या बोलते कि हमारे पास समय ही नहीं है हमें स संतों के पास समय कैसा होता है फिर हमें सैमल क्यों नहीं मिलता इसका मतलब समय का सदूप योग हम नहीं करते तो समय का सदूप योग करना है तो यहां पर योग कैसा करना है तो सर्वकार अब अक्षय चिद्रूप अखंड सर्वकार चिंतन करना है अक्षय किसका चिंतन कर जिसका अक्षय नहीं होता है, ऐसा एक प्रह्म तत्व है, प्रहात्न तत्व है, वही अक्षय है, वही चिद्याने ग्यान स्वरूप है, जो ग्यान स्वरूप है, वही सुख रूप है, वही आनन्द स्वरूप है, और वही अक्षय सुख दे सकता है, किसी का अलंका सोने का अलंका एक गंटा दो गंटा सुख दे सकते है सुन्दर सारी जो है वो एक दिन सुख दे सकते है दूसरे दिन उसकी पूरा जो इसको इस तरी खराब हो जाने के बाद वो इतना सुख नहीं देती यहने अक्षे सुख कहा नहींता है जो तत्व अक्षय ही है वही अक्षय सुख दे सकता है और इसलिए यहाँ पर कहा है योग उसे ही कहा जाता है जिस साधक ने सरवकार अक्षय जो तत्व है वो चिदरुप है ग्यान सरुप है यही अंतरंग में उसे धरण किया है और उसी ग्यान तत्व का सुख सरुप का जो जो चिंतन करने वाला साध्य के बक्त है, उसी ने योग जो है, वो साध्य किया है, सात्वा साध्य का है योग, आत्वा साध्य का है आसनो, आसन याने बैठना, अगर कभी आसन बैठने के लिए हम आसन चाहिए, तो हम बहुत सारा है आसन किसका होना चाहिए, वो धूतवस्तर का होना चाहिए, वा कंबल का होना चाहिए, यद्वा प्लस्तिक का होना चाहिए, कुर्सी पे बैठना है तो उसके पर गज़ी चाहिए, यह आसन के बारे में बहुत सोचते हैं, लेकिन बैठना और बैठके क्या चिंतन करना उसके बारे में नहीं सोचते हैं, आसन तो जड़ है, लेकिन आसन तो सिद्धा करना पड़ता है, तो मन भी सिर रहेगा, और इसलिए पहले आसन को सिर करना पड़ता है, और इसलिए आसन जो है अताधन है, आस आशन श्तूल रूप से शरीर का आशन, मन्लों जो थो हमारे हदरा में पृटना है अध्यान के लिए, तो हम पजरासन बैठे या तो बजरासन बैठे, या तो सुखासन बैठे, ये जो आशन है, ये शरीर की दाय है अंग की जो स्थीती है, उसे आशन के दरे लेकिन, इस दि आसन है राजाराम माराज कौन सा आसन कहते है जो उन्हें मास्वामे को बताया वही आसन वो हमें बता रहे है कि अंतरंग में ब्रह्मा रूप निवान्त अंतरी अंतरंग में एकी ब्रह्मा तत्व मानो निवान्त बैठा है संतर का एक बचन है संतर सेष्टर वो केते कि माजा देव माजा रुदयात वैसला आसे निवानतो को सुख से भगवान मेरे अंदर बैठा है निवानता बैठा है आराम से बैठा है सुख से बैठा है इस तरह ब्रह्म तत्व निवान का अपने अंदर में बैठा होगा तो ही क्या है तो ही सच्ची आसन है अभी ये आसन हमें कमाना है और ये कमाना याने यह पुर्शार्थ है ये हमें कोई देने वाला नहीं है किसी ने मस्तक पर आत रखा तो ये आशिरवात से मिलने वाला नह है क्योंकि जब बंक्रके बैठेंगे तो आंक खोड़के जितना वीश्व नहीं दिखता है उससे बहुत बड़ा विश्व आंक बंकरके दिखता है तो यह सारे विश्व अंदर से निकाल देने के लिए हमें आसन जो है तो सिद्द करना है यह आपर कहा गए है पिर बाद में नौ ऐट मूल ये उगिक करिया है शरीर के कमर के उपर के वाख में तो उसे क्या का जाता है हो उसे सारे मुद्राय करी जाती है और कमर के मीचे का जो भाग है उसे सारे आसन का आ जाता है मूलबंद मूलबंद जब भी हम कभी योगासना का कलाज गया योगासना का जो कलाज गया तो योगमारगो का कुछ पढ़ाई किया होगा चोटे-चोटे कोर्शे सम करते हैं कि चलो मनिश को शांती के लिए ऐसे हम करते हैं तो वहाँ पर कुछ क्रिया हैं पढ़ाते हैं या तो सिखाते हैं इसमें कि पहली क्रिया है मूलबंद पूरा अपना श्वास पूरा पकर के रखना कुमबग करना और इस तरह का कुमबग करना अपनी नाभी खीच के खीच के खीच के इतने अंदर लेके जाने कि जहां पर अपना स्पाइनल कॉर तक अपनी नाभी अंदर लेके जाना यानि पूरा वायूर जो है वो शरीर के बा यह मूलबंद है, मूलबंद यानि नाभी पीट के मालों पीच तब पिछे लेके जाना, यह मूलबंद एक बायक्रिया है, लेकिन यह मूलबंद से भी वेदान्त का मूलबंद यानि विश्व का मूल तत्व कौन सा है, यह ब्रह्मा तत्व है, और सादक ने, वक्त ने, अप गृत्ति गृत्ति से यह जो मूला तत्व ब्रह्मा तत्व है यह बांकर रखना यह गृत्ति उस तत्व से बांधना यही मूला बंद है अब यह सच्चा मूला बंद है यह वेदान तका मूला बंद है और इसलिए योगा मारदों कहसा है अगर तुम्हें मूला बंद करना है तो कहा वृत्ती रेने चाहिए मूलादार गनेश का स्वरुपेत्वा मूलादार सितोसी नित्यम तु ही मेरा मूलादार है अगर तु ही मेरा मूलादार है तो यही मूलादार को पकड़ के रखना यही मूलब बन रहे हमने क्या-क्या बान के रखा है मन में सारे विशे बानके रखे है, पपंच बानके रखा है, हमारा संसार बानके रखा है, कई चीज़े जो हमें नहीं चाहिए वो बानके रखी है, लेकिन मूल अतत्व को, गणेश अतत्व को बांदा नहीं है, मूल बंध, का है तो मूल बंध, ये भी विचार जूपी साधना, व साम्य सम्यक योग यह जो दस्वा साधा ने यहां पर वो कहते है कि कार्य ब्रह्मा जो है वो कार्य ब्रह्मा किस तरह का कार्य करता है विश्व की निर्मीती हुई यह जो विश्वी की निर्मीती यह कार्य है यह कार्य ब्रह्मा अलग है और कारण ब्रह्मा अलग है कारण ब्रह्मा ब्रह्मा तत्व है यह ब्रह्मा को एकोवम बहुस्यान यह जो स्पुराण हुआ इसी पुरान को इश्वर तत्व कहते है और यही इश्वर तत्व जिसने इक्षन करके विश्व की निर्मिती की है यह पूरा विश्व का जो इक्षन किया है यह कार्य करने वाला कार्य ब्रह्म है यह कार्य ब्रह्म भी कैसा है यह शक्ति स्वरूप है लेकिन शक्ति स्वरू इश्वर पत्व को देखना, इश्वर का दर्शन नहीं लेना, लेकिन उस इश्वर पत्व का कार कैसे चलता है, यह समझ लेना, यह इश्वर उत्पत्ती करता है, वस्तिती का सम्माल करता है, यह लै भी करता है, जो जो जिसकी जिसकी निर्मिती होती है, उसमें यह संदी करता है और बक्तिम के लिए उनको ग्यान गेने के लिए वो सगुरु रूप से सगुण साकार भी होता है कि इश्वर के जितनी भी कार्य है यह कार्य यानि कार्य ब्रह्म क्या है इश्वर कत्व क्या है यह देखना इसे ही संतर सेश्ट राजारा मारात के ते यह साम्य स दस्वा साधन कहा गया गया गयारावा साधन जो है फ्रत्यहार प्रत्या लेशन कि उसे शोरी लेशन कर आ जाते ंंसां एक एका हलिए जाते लंसा कड़ांध से इनाले लगस्ट пост선 क्या principle एक या दो खाते और बागी सरी छोड़ देते हैं। याने प्रत्याहार, आहार को सामने है, लेकिन पूरा वो क्या करना सेवन नहीं करना। सामने विशे होके लिए उस विशे का सेवन न करना, इसे प्रत्याहार कहा दया है। आहार को प्रतिबंद करना यह प्रत्याहार है, अभी सिर्फ खाने के बारे में नहीं, लेकिन जितनी भी हमारी इंद्रिया है, वो इंद्रियां के अलग-अलग उनकी विशे उनका आहार है। जैसे आँखों का रूप यह आहार है, कानों का शब्द यह आहार है, तुक का सपर्श यह आहार है, जिवा का रस यह आहार है, ग्रारेंद्रिया का सुगंद यह आहार है। यह सारे अहार जो है, यह कम करना, उसका प्रतिबंद करना, उन्हें रूकना इसे प्रत्याहार कहा है। इस प्रत्यार के बारे में अभी ये ज्ञान का प्रत्यार है यहां पर एक जगा पर पूरा योगमार्गा बता रहे है और योगमार्गे में भी विदान्त की स्थरों का है वो पहते हैं चित स्वरुपी मुरे मनों, इसे ही प्रत्यार का है, अभी मन में एकी विशे है, सारे के सारे विशे बार ठेक दिये, आर एकी लिया भी, पांचों विशें का नहीं, पांच ग्यानेंद्रियों का नहीं, और पांच कर्मेंद्रियों का भी नहीं, सिर्फ एकी विशे, ग्यार बरे चिसह रुपए उसी को स्रीकारणा इसी को वह कहते है अपरत्यः आर olduğis argument अब ये कौन सा साधन है month 11115的 कहते है लिख आरस JP troop का रहा है अब आरना याने ठ्लीक ढपकissä遊戲 जो पकड़ के रखना थे उसे दहर्णा कहते एक चीज पकड़ के रखना च्छिताका जीज डारना करना यने पकड़ के रखना जो चीज हमें पसंद जो चीज हमें बड़ी प्यारी लगती है, जो चीज पर हमारा बहुत प्यार है, वो चीज बिना कश्ट से हमें याद आती है, और बिना कश्ट से जिसकी याद आती है, उसे धारना कहते है. क्या योगा मार्ग कितना सुलब हो गए? यहाँ पर जाते हमें कुछ नहीं है, संता में बड़े प्यार से सुलबा मार्ग से समझा रहे हैं. धारणा क्या है? धारणा यानि प्रयत्न की बीना जो हमें याद आता है, जो हमारे मन में जिसका स्पूरणा है, जिसका स्मरणा हमें नित्य है, वो क्या है? वो धारणा है. अब यह धारणा यानि अंतक्न वृत्ति ने एकी विशे पकड़ के रखना, परमात्ना पकड़ के चीदंबर तक्वा्पकड़क्या लखना यही क्या है धारणा है अब ये धारणा योगा भी डारणा क्या है वेदाण फीक तकी धारणा जब समझाते तक 10 शश्थ राज्यारणाग और भॉल्यू, भाम, तक करन में जो स्पुरण हैं जैसे हम सुभे उठते हैं पहला स्पुरण है चाहा दूसरा स्पुरण है बिस्कीट इससा स्पुरण है स्पुरण है चाई के साथ पेपर, चोत्रा स्पुरण एक नश्टा, पांचला स्पुरण इसनाल करना, छट्वा स्पुरण एक जाके ये काम करना, अखंडा अंदर स्पुरण चालू ये है ये जो स्पुरण है, इसके बदले में जा आपर ब्रह्म स्पुरे जानो तेची धारणा दारणा किसे का है, जहाँ पर एक ही एक स्पुरण है, वो ब्रह्म तत्व का स्पुरण है, या तो परमात में तत्व का स्पुरण है या तो गुरु तत्व का स्पुरण है, उसे ही धारणा का है, धारणा के सिवह और कुछ नहीं है धारणा जब परिपक्वा हो जाती है तब वो किसमे परिवर्थित होती है हमने देखा है कई बार ये भी देखा है कि जब धारणा परिपक्वा होती है उसी को ध्यान कहा जाता है अभी ध्यान ये कौन सा है ये तेरवा साधन कहा गया है ध्यान अभी हम लोग ध्यान के लिए classes किये जाते तेंगे ध्यान करने की चीज़ नहीं है वो होने की चीज़ है अम ध्यान कर नहीं सकते हैं बैठके ध्यान करना चीज़ नहीं है जो स्वभाव है वो स्वभाव वो करने की चीज़ नहीं वो होने की चीज़ है और इसलिए ध्यान जो है वो ध्यान जकम धारणा परीपकू होती है तो उसका परिवर्तन सहज किसमें होता है तो ध्यान में होता है अभी ये योगमार्ग का ध्यान कहा, अभी वेदान्त का ध्यान क्या है, इसके बारे में संतर सेश्टर राजाराम माराज के थे, अध्यात्मे परमा अनंद होतो, अध्यात्म यानि शरीर, ये अध्यात्म में सिर्फ एक ही अनुगुति है, और वो अनुगुति कौन से, परम अनंद परमा या निस्ष्ट निर्विषय इसनी हוג जो आनंद निर्विषय के ऑण्डेयाओं कि विशे की नहीं है बस आनंद यह सर्ज स्थिति है यह जो स्थिति है अध्यात में परमानंद होता इस शरीर में अखंद परमानंद की प्राप्ति है परमामृत की प्राप्ति है परमानंद दूसरा आनंद की सिवे और कुछ भी नहीं है संतों की अनुभुती अखंड परमान अंदकी है और हमारी अनुभुती हमारे जो पापडे गर में वो जैसे पापड हम दरम करते है या तो तेल में लालके तलते तलने के बादी वो इतने हलके हो जाते जरासा हाथ लगागा तो तूट जाते है वेसे हमारे मन की पापड किसीने स्तुती की तो तूट गया किसीने निंदा की तो भी तूट गया हमारा अंतक्रण की पापड तो खणखण में तूट जाते है और संतों को अखंड परमानन्द की प्राप्ति है इसे कहा है ज्यानो ज्यान याने अंतकर्ण की वृत्ति में शरीर की अध्यात्म याने शरीर अध्यात्मे परमानन्द होतो इसी शरीर में अखंड स्रेश्ट निर्विश्यानन्द की प्राप्ति जहां अखंड स्पूर्ती रूप है वही अंतरंगी की स्थिति है उसे ध्यान कहा गया है यह 13 वासादन है 14 वासादन जो है वह समाधी समततों में बुद्धी स्थित होना अभी आसन जैसा धारणा परिपकव होने के बाद उसका परिवरतन ध्यान में होता है वैसे ध्यान जब परिपकव होता है तो उसका परिव परतन समाधि में होता है और वुर्ति अभी समाधि यानि समत अत्व बुद्धी में एक ही विश्य दूसरा विश्य ही नहीं यह जो सित्य है यह समाधि सित्य है यह यह यूगमार्ग की सित्य बता ही और अभी वेदान्त की सित्य में क्या है तो वो सित्य समझाने के लिए भुर्ति में अखंध ब्रह्मार्य तत्वा है और अधर ज़्च dewस्त्त mad你 नहीं आता है सपक्रक्त वो तरंग आने आने में वो तरंग पानी में ही पूरा क्या हो जाता है तो तिगल जाता है उसी तरह जीव के अंतक करण में परमात्म का स्मरण आते आती ही वह वो परमात्मा तो मेले रुदे में ही है अभी बाहर कहा जाना है इस तरह का चिंतन करते करते वो वृति जो है तो इसलिए वृत्ती ब्रह्माकार जापर ब्रह्माकार उत्पर्थी वहीं पर उसका लए इसी स्थिती को विदान्त की विचारगारा में समाजी कहा गया है। यह सारे के सामें हमें अपनाना है। अंगीकार करना है या अपनाना है। जब यह पंद्रह साधा नाम अपनाएंगे तभी हमें आत्मानों भुति होगी। उनकी कभी खत्म ही नहीं होती। संत, सिवाशंकर का एक स्तोतर कहते हैं न कि जिसमें उसका चलना क्या है। उसका चलना यही उनकी प्रदक्षण है उनकी निद्रा क्या है। उनकी निद्राई समाधी स्थिति है, क्योंकि अखंड हुए स्वरुपाकारी है, जो नित्य स्वरुपाकार है, अखंड स्वरुपाकार, अखंड समाधी स्थिति, और इसलिए यह अखंड समाधी, यह पंद्रवी स्थिति है, जिसके वल्ण करते हुए, विदान तके अनुस अखंड समाधी तो बुड़ी देतो बुड़ी दाना यानि उसी पर वही पर रहना जैसे हम कभी पानी में तैरने के लिए जाते हैं और जैसे ही तैरने के लिए जाते हैं तो पानी में छलांग मारते हैं और छलांग मारने कर वही पर पानी में ही रहते हैं तो पानी के अंदर रेना ये बुड़ी देना उसी के अंदर रेना भक्त या साधक अभी अखंड जो है वो परमानंद में ही रहता है वो परमानंद स्तिती के बाहर आता ही नहीं है दुखे कि उसे अनुगुती ही नहीं है अखंड ब्रमानंद स्तिती में जो साधक या तो भक्त रहता है वो अखंड समाधी स्तिती इसका ये पंद्रहवा साधन है और ये पंद्रह साधन जो है ये योगमार्गा के साधन है लेकिन अनुगुती हमें वेदान तक ही लेनी है औ प्ubenद रोत्व से निर्धार रूपता है कि आम सफिर्वकर करता है होई लत्यासी सद्गुरु कृपा उसी सादक को सद्गुरु कृपा की प्राप्ति होती है और गुरु कृपा प्राप्ति से गुरु के सब संकल्प से शिश्य को भी आत्मानुभुती जो है वो आत्मानुभुती की आनुभुती होती है और इसे लिए आनुभूती आत्मा दर्शन या स्वरूपदर्शन के लिए ज्यान के जो 15 योगमार्ग के साधन है योगमार्गे साधन और यही योगमार्ग वेदानतका छिंतन करुप से भे साधन है और ये पंदरा और ये पंदरा ये पंदरा ये तीस तरह के साधन सामने हमारे रख्या है और अगर ये साधन हम अपना ले तो हमें गुरु कुरुपा हो सकती है और गुरु कुरुपा से हमें आत्मानो भुती जो है तो आत्मानो भुती हो सकती है इस तरह का विश्वार तंत श्रی गृुर देव और गुरुजी इन सलीके चरणों में समर्पीत करती है और अपने वाणी को वीराम देती हूं संतरसिष्थ महास्वस्वामी राजा राम महराज कीजिए सद्द चीजिए